कोल्ड कॉफ़ी बनाने के लिए सबसे पहले एक बर्तन में हमेशा की तरह हॉट कॉफ़ी तैयार कर लें। फिर कॉफ़ी के रूम टेम्परेचर तक ठंडा होने का इंतज़ार करें या फिर उसे फ्रिज में रखकर ठंडा कर लें। एक ग्लास में बर्फ़ के क्यूब्स भर लें, फिर उसमें ऊपर से कॉफ़ी डालकर ग्लास को लगभग पूरा भर लें। क्रीम, दूध, चीनी या अपनी पसंद के दूसरे किसी स्वीटनर को मिलाएँ और बस यहाँ पर आपका काम पूरा हुआ। अगर आप जल्दी में हैं तो फिर डबल स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी बना लें, फिर उसे तुरंत बर्फ़ के ऊपर से डाल दें। भले बर्फ़ पिघल जाएगी और कॉफ़ी पतली होते जाएगी, लेकिन आपकी कॉफ़ी का स्वाद अभी भी स्ट्रॉन्ग ही रहेगा। आप चाहें तो कॉफ़ी के आइस क्यूब्स भी जमा सकते हैं, जिन्हें आप अपनी कोल्ड कॉफ़ी में मिला सकें, ताकि इनके पिघलने पर आपकी कॉफ़ी का स्वाद ज़्यादा पतला न लगे। एक और आसान उपाय के लिए इंस्टेंट कॉफ़ी का इस्तेमाल करें। सबसे पहले एक ग्लास में दो चम्मच या 24 ग्राम इंस्टेंट कॉफ़ी और पाँच चम्मच या 75 मिलीलीटर क्रीमर मिला लें। अच्छे से मिक्स कर लें, फिर ग्लास में ठंडा पानी भर लें। इंस्टेंट कॉफ़ी के पूरे घुलने तक मिलाते रहें। फाइनली उसमें थोड़ी बर्फ़ मिला लें और अपनी कोल्ड कॉफ़ी का स्वाद लें।